हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल The Lazy Entrepreneur में। आज हम बात करेंगे cryptocurrency के बारे में। ये क्या होती है, क्या इसके फ़ायदे हैं, क्या इसके नुकसान हैं और कैसे इसे यूज़ किया जा सकता है और क्या इसका भविष्य है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं cryptocurrency क्या है। cryptocurrency एक डिजिटल यानी कि वर्चुअल करेंसी है जिसे एक एक्सचेंज के मीडियम के तौर पर यूज़ किया जा सकता है। यह एक डिजिटल एसेट है जिसे आप चीज़ों को खरीदने और बेचने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो आज हम इस वीडियो के अंदर उसी के बारे में बात करेंगे। तो अब हम बात करते हैं cryptocurrency एक्चुअली में क्या है। देखिए दोस्तों, cryptocurrency एक पेमेंट का फॉर्म है जिससे कि ऑनलाइन गुड्स और सर्विसेज का एक्सचेंज किया जा सकता है। जैसे जिस तरह से हम रुपए, डॉलर और यूरो का इस्तेमाल करते हैं किसी भी गुड्स और या सर्विसेज के एक्सचेंज के लिए, तो उसी तरह से इस cryptocurrency का यूज़ भी एज अ करेंसी किया जाता है। इस करेंसी को क्रिप्टोग्राफी के जरिए से सिक्योर किया गया है। cryptocurrency फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस के लिए क्रिप्टोग्राफिकल फंक्शन का यूज़ करती है। यह ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के जरिए से डिसेंट्रलाइजेशन, फाइनेंस और ट्रांसपेरेंसी और इम्यूटेबिलिटी को मेंटेन रखती है। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के डिसेंट्रलाइज नेचर की वजह से cryptocurrency को गवर्नमेंट कंट्रोल नहीं कर सकती है और यही वजह है कि इसकी वैल्यू को रेगुलेट नहीं किया जा सकता है। cryptocurrency का सबसे इंपॉर्टेंट फीचर यह है कि कोई भी सेंट्रल अथॉरिटी इसको कंट्रोल नहीं कर पाती है। प्राइवेट और पब्लिक कीज़ का यूज़ करके cryptocurrency को दो पार्टीज़ के बीच में डायरेक्टली सेंड किया जा सकता है। आज cryptocurrency को पूरी दुनिया में ज़्यादातर लोग जानते हैं, तो चलिए जानते हैं कि cryptocurrency वर्क कैसे करती है। लोगों के बीच में cryptocurrency का ट्रांजैक्शन यानी कि cryptocurrency वॉलेट्स सॉफ्टवेयर का यूज़ करके होता है। ट्रांजैक्शन करने वाला पर्सन अपने बैलेंस को एक अकाउंट यानी कि पब्लिक एड्रेस से दूसरे अकाउंट में ट्रांसफ़र करने के लिए वॉलेट सॉफ्टवेयर का यूज़ करता है। फंड ट्रांसफ़र करने के लिए अकाउंट से रिलेटेड पासवर्ड यानी कि प्राइवेट की की ज़रूरत रहती है। लोगों के बीच में किए जाने वाले ट्रांजैक्शन को फिर इनक्रिप्ट किया जाता है और फिर उसे cryptocurrency के नेटवर्क से जोड़ दिया जाता है, जो कि एक पब्लिक लेजर पर अवेलेबल रहता है, जो कि एक क्यू के अंदर ऐड किया कर दिया जाता है और फिर ट्रांजैक्शंस को पब्लिक लेजर पे माइनिंग प्रोसेस के जरिए रिकॉर्ड किया जाता है। किसी भी cryptocurrency के सभी यूज़र के पास लेजर का एक्सेस होता है और अगर वो एक्सेस को चूज़ करते हैं तो यहाँ पर ट्रांजैक्शन अमाउंट्स पब्लिक होते हैं, लेकिन ट्रांजैक्शंस किसने भेजे हैं वो इनक्रिप्टेड रहता है। हर एक ट्रांजैक्शन के साथ एक यूनिक की का सेट रहता है। जो भी उस की का सेट को हासिल कर लेता है फिर cryptocurrency के अमाउंट का ओनर बन जाता है। ठीक उसी तरह से जिस तरह से एक बैंक अकाउंट के मालिक का अकाउंट में जितने भी पैसे रहते हैं तो वह उसका मालिक होता है। एक साथ बहुत सारे ट्रांजैक्शंस को लेजर में ऐड किया जाता है। ट्रांजैक्शंस के ब्लॉक को माइनर सब्सिक्वेंशियली ऐड करते हैं। यही वजह है कि लेजर और उसके पीछे की टेक्नोलॉजी को ब्लॉकचेन कहा जाता है। ये ट्रांजैक्शन के ब्लॉक्स का एक चेन रहता है।
अब हम बात करते हैं क्रिप्टो करेंसी के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस की। तो देखिए दोस्तों, अगर मैं एडवांटेजेस की बात करूं तो बिना किसी थर्ड पार्टी यानी कि बैंक के क्रिप्टो करेंसी को डायरेक्टली दो लोगों के बीच में ट्रांसफ़र करना आसान है। यह पब्लिक कीज़ और प्राइवेट कीज़ की हेल्प से सिक्योर किया जाता है, जिसकी वजह से यह बहुत सिक्योर है। दूसरा, पेमेंट ऑप्शन के कंपैरिजन में यह इसमें ट्रांजैक्शन फ़ी भी बहुत कम है। तो अब हम बात करते हैं डिसएडवांटेजेस की। तो देखिए दोस्तों, यह डिफ़िकल्ट टू अंडरस्टैंड यानी कि समझने में थोड़ी सी मुश्किल है। क्रिप्टो करेंसीज नई हैं और इनके बारे में लोगों को ज़्यादा मालूम भी नहीं है। लोगों को प्रॉपर नॉलेज की वजह से अगर कोई लोग इसमें invest करते हैं तो आपके पैसे डूबने का खतरा बना रहता है। दूसरी बात हम करते हैं कि नॉलेज की, यानी कि लोगों को इसके बारे में कैसे यूज़ करना है, किस तरह से ट्रांसफ़र करना है, किस तरह से अपने वॉलेट के अंदर ट्रांसफ़र करना है, वो सब की नॉलेज ज़्यादा है नहीं। तो इसी वजह से हैकर्स के लिए रास्ते खुले हुए हैं। तो इसे थोड़ा सा ध्यान से यूज़ करें। नॉट एक्सेप्टेड वाइडली, यानी कि बहुत सारे कंपनीज अभी तक डिजिटल करेंसी को एक्सेप्ट नहीं करते हैं। बहुत सारे कंट्रीज़ ने भी उसे लीगल नहीं किया है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो अभी अभी जैसे जिस टाइम पे ये वीडियो बनाई जा रही है उस टाइम पे अभी खबर आई है कि सबसे पहले एल सल्वाडोर यानी कि वहाँ के देश के प्राइम मिनिस्टर ने यानी कि गवर्नमेंट ने अभी इसको लीगल कर दिया है। ये वो पहला देश बना है जहाँ पर क्रिप्टो करेंसीज को लीगल किया गया है। अपने वॉलेट को आप लूज़ कर सकते हैं। आपने बहुत सारी न्यूज़ भी पढ़ी होंगी, न्यूज़ सुनी भी होंगी कि किसी ने अपने बिटकॉइन के वॉलेट की कीज़ को लूज़ कर दिया और उसी वजह से उसे बहुत बड़ा नुकसान भी झेलना पड़ा। करोड़ों की बात कर रहा हूँ दोस्तों कि मतलब किसी ने 2011 में, 2012 में अपने क्रिप्टो वॉलेट के अंदर बिटकॉइंस खरीदे थे और जिनकी वैल्यू आज बहुत करोड़ों में है, लेकिन वो लोगों के पास उनकी कीज़ नहीं है, जिसकी वजह से उन्हें लॉस भी खाना पड़ा। तो वही चीज़ यहाँ पर पॉसिबल है कि अगर आप वॉलेट को लूज़ करने की पॉसिबिलिटी बनी रहती है, अगर आप एक अपने कॉइन्स को लूज़ कर देते हैं तो उसको वापस नहीं पा सकते हैं। नो रिवर्स पेमेंट, यानी कि जैसे अगर हम किसी भी बैंक के अंदर कोई ट्रांसफ़र करते हैं तो वहाँ पर हमारे पास पॉसिबिलिटी रहती है कि अगर वो गलती से हो गया है कि वो आप वापस कर सकते हैं उस पेमेंट को। पर अगर क्रिप्टो वॉलेट के अंदर से आप किसी को ट्रांसफ़र करते हैं पेमेंट, तो वहाँ पे पॉसिबिलिटी ये नहीं रहती कि आपको रिवर्स कर दिया जाएगा वो पैसा। अगर आपने एक बार किसी को ट्रांसफ़र कर दिया है तो वो वहीं पर रह जाता है। इसके अलावा दोस्तों मैं बात करता हूँ कि इन्वेस्टमेंट के बारे में, अगर आपको इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए बिटकॉइन के अंदर या नहीं, तो ये एक तरह से एक लिमिटेड सोर्स है। जिस तरह से गोल्ड, गोल्ड के अंदर भी यही रहता है कि गोल्ड और बिटकॉइन दोनों के दोनों लिमिटेड सोर्सेज हैं। तो उसी तरह से अगर आप इन्वेस्टमेंट चाहते हैं करना बिटकॉइन के अंदर तो ये उतना ही रिस्की है कहीं ना कहीं जितना बिटकॉइन। पर एक फ़र्क है यहाँ पर कि बिटकॉइन एक डिसेंट्रलाइज फाइनेंस है, कंट्रोल नहीं करती है, कोई कंपनी कंट्रोल नहीं करती है। जबकि गोल्ड को अगर कोई कंट्रोल करता है तो गवर्नमेंट उसके ऊपर रेगुलेशन लगा, लगा के रखती है कि वो किस तरह से सर्कुलेट होगा, क्या उसका बेसिकली हॉल मार्क्स रहेंगे। बट यहाँ पे बिटकॉइन की अगर मैं बात करूँ तो इसके ऊपर कोई सर्कुलेशन, कोई रेगुलेशन नहीं रहता है, सर्कुलेशन पे कोई रेगुलेशन नहीं रहता है। तो देखिए दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आप इन्वेस्टमेंट करना बिटकॉइन के अंदर तो ये थोड़ा सा रिस्की भी है, बट उतना ही अगर रिस्क है तो उतना ही वहाँ पे आपको फ़ायदा भी रहेगा। तो ये आपके ऊपर ही है, आप कितनी नॉलेज कहाँ पे कौन से सोर्सेज के ऊपर अगर आप फोकस कर रहे हैं। क्योंकि देखिए यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कि बड़े बड़े नामों की, यानी कि एलोन मस्क हो गया, यानी कि विटालिक बटरिन, वॉरेन बफे, तो हर किसी का अपना अपना ओपिनियन है। विटालिक बटेरियन यानी कि एथेरियम के ओनर, सीईओ, जिन्होंने बनाया था एथेरियम को, तो उनका कहना है कि ये फाइनेंस की दुनिया में मतलब जो करेंसी है, वर्चुअल करेंसी, उसका भविष्य है। वहीं पर एलोन मस्क की प्रतिक्रिया जो है, जो कि कभी ऊपर रहती है कभी नीचे रहती है, उनकी ट्वीट से पूरा का पूरा मार्केट सर्कुलेट रहता है। और अगर मैं बात करूँ वॉरेन बफे की, यानी कि आज तक के सबसे बड़े इन्वेस्टर की, तो उनका कहना है कि बेसिकली देखिए, वॉरेन बफे कहते हैं कि ये एक सेफ एसेट नहीं है, यानी कि इसके अंदर invest नहीं करना चाहिए। पर हर किसी की अपनी अपनी राय है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो कि मतलब आप मान के चलिए कि ज़ीरो से हीरो बन चुके हैं सिर्फ bitcoin की मदद से। बाकी हम बात करेंगे दोस्तों और crypto करेंसीज के बारे में कि क्या अपडेट है, कौन से में आप invest कर सकते हैं। उसके लिए देखते रहिए हमारा चैनल The Lazy Entrepreneur.